Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल बाज़ार जैसे, या आप बोल सकते हैं बिल्कुल हलवाई स्टाइल motichur ke laddu. घर पे बनेंगे, बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे, कुछ इंग्रेडिएंट से बनेंगे और इसकी रेसिपी इतनी सिंपल है कि आप इसे झटपट से घर पे बना लेंगे और आप इसे इतने शुद्ध तरीके से बनाएंगे कि बाज़ार वाले तो भूल ही जाएंगे। तो चलिए देखते हैं ये लड्डू कैसे बनाने हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको इस तरह से रोज़ रोज़ नई नई वीडियो मिल सके और आप भी यमी यमी सा खाना बना सके। तो लग रहे हैं ना लाजवाब से लड्डू, बिल्कुल बाज़ार जैसे। तो इसे बनाने के लिए करना क्या होगा, एक बड़े से बाउल में एक बाउल आप बेसन डाल दें। एक बाउल बेसन से ही बहुत सारे लड्डू बनने वाले हैं फ्रेंड्स, यकीन मानिए। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका घोल तैयार करना है, बिल्कुल पतला घोल होना चाहिए। तो अच्छे से थोड़ा थोड़ा मैंने इसमें पानी डाला है और फिर घोल तैयार कर लिया है। एक ही बार में पानी नहीं डालिएगा वरना इसमें लम्स बन जाएंगे। इस तरह से इसकी बूंद बूंद गिरे, बस वैसा ही घोल चाहिए। तो परफेक्ट घोल तैयार है। अब इसमें डाल देंगे कलर, ताकि हमारे जो लड्डू है बिल्कुल बाज़ार जैसे दिखे और बहुत ही टेस्टी बने। तो मैंने इसमें हल्का सा ऑरेंज फूड कलर डाल के मिक्स करके साइड में रख दे। अब हम इसे बनाने वाले हैं नमक के जो पैकेट होते हैं उसी की पन्नी से। बहुत ही कमाल के बनेंगे, यकीन मानिए फ्रेंड्स। अब आप नमक का जो पैकेट होता है वो तो सभी के घर पे मिल जाता है, या आपके पास कोई टाइट पन्नी हो तो वो ले लीजिएगा। अच्छे से नमक की इस पन्नी को मैंने धो लिया है। धोने के बाद आप सुखा लें और फिर आपको एक सेफ्टी पिन लेनी है। सेफ्टी पिन से इस तरह से आपको छेद कर देना है। कैंची से नहीं काटिएगा, कैंची से बड़ा हो सकता है, तो सेफ्टी पिन से कीजिएगा, आराम से हो जाएगा। कोने में छेद कीजिएगा, एक ग्लास में इस तरह से इसे डाल दीजिएगा, पन्नी को सेट कर दीजिएगा और फिर जो बैटर हमने तैयार किया है वो इसमें भर दे। अच्छे से भर के आप इसे लॉक कर दें, हाथों से इस तरह से दबाते हुए लॉक कर दें। फ्रेंड्स, यकीन मानिए ये जो तरीका आपने अगर अपना लिया और इस तरीके से बनाया तो बहुत ही कमाल के लड्डू बनेंगे। अब ऑयल मैंने पहले से गर्म होने के लिए रखा था, तो इस तरह से आप देख रहे हैं धार बन के जिस तरह से ये बूंदी गिर रही है, बस वैसे ही आपको इस बूंदी की पन्नी को पकड़ के गिराते जाना है और जिस तरह से ये बूंदी बनेगी आपको विश्वास नहीं होगा कि आप घर पे इतने शानदार तरीके से बूंदी बना लेंगे। अब स्टील की आप जो चलनी होती है वो लीजिएगा और इस तरह से आप इसे निकाल लीजिएगा। एक से डेढ़ मिनट पकने में लगेंगे, लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाइएगा और इस तरह से आप देख सकते हैं बहुत ही कमाल की बूंदी बनके तैयार हुई है। आप खुद को यकीन नहीं होगा कि आप परफेक्ट इस तरह से हलवाई स्टाइल बना सकते हैं घर पे। फिर से बैटर भरा है और फिर से मैंने निकाल लिया है, तो सारी बूंदी परफेक्ट बनके तैयार है। अब चलिए बनाते हैं इसके लिए चाशनी। तो आप जब खुद बनाएंगे तो आपको खुद को बहुत खुशी होगी फ्रेंड्स, यकीन मानिए ये जो तरीका है बहुत ही सिंपल है और आप फटाफट से इससे लड्डू बना सकते हैं घर पे। अब पैन में मैंने डाल दी है एक बाउल चीनी, आधा बाउल पानी, थोड़े से केसर के रेशे डाल दे और फिर से मैंने इसमें कलर डाल दिया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर कलर पसंद नहीं है तो आप सिंपल भी बना सकते हैं।
अच्छे से मिक्स कर दे। अब ये जो चाशनी है फ्रेंड्स, इसे बिल्कुल चिपचिपी बनाना है, एक तार दो तार की नहीं बनाना है, हल्की सी चिपचिपी चाशनी होनी चाहिए। बस चिपचिपी चाशनी बनने के बाद आप सारी बूंदी इसमें डाल दें जो अभी हमने तैयार की है। और फिर आप इसे जब तक पकाएं कि ये चाशनी ख़त्म ना हो जाए, मतलब कि ये जो बूंदी है अच्छे से फूल ना जाए। तो मैंने इसे पकाया है लगभग एक से डेढ़ मिनट, एक से डेढ़ मिनट में आराम से पक जाएगी। तो अच्छे से इसे मिक्स कर दे और फिर आप देख सकते हैं बिल्कुल भी चाशनी इसमें बची नहीं है। दस मिनट तक मैंने इसे ऐसे ही रहने दिया था। दस मिनट बाद अच्छे से एक बार मैंने मिक्स किया है तो बहुत ही अच्छे से ये फूल चुकी हैं। अब इसमें आप खरबूज के बीज डाल सकते हैं, चाहे इसे कोई भी ड्राई फ्रूट आप डाल सकते हैं। और फिर मैंने इसमें देसी घी डाल दिया है, एक बड़ा चम्मच, अच्छे से मिक्स कर दे। अभी ये गर्म है तो मैंने घी को पिघला के नहीं डाला है, ऐसे ही डाल दिया है। अब चलिए बनाते हैं इसके लड्डू। अब इसे लड्डू बनाने के लिए मैंने बाज़ार का लुक ही दिया है, तो इस तरह से छोटे-छोटे मैंने लड्डू बनाए हैं। आप चाहे बड़े बना सकते हैं, चाहे जैसा पसंद शेप हो आप वैसे बना सकते हैं। इस तरह से छोटे-छोटे प्यारे प्यारे लड्डू बना के मैंने पेपर कप जो होते हैं उसके अंदर रख दिए हैं। बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपने इसे इस तरह से बना के पेपर कप में डाल के और डब्बे में पैक करके रख दिया तो आपके घर वाले भी विश्वास नहीं करेंगे कि ये घर की बनी हुई मिठाई है या मतलब घर के बने हुए लड्डू है। तो बहुत सारे लड्डू हमारे बन के तैयार है। तो मैंने इसी तरीके से इस डब्बे में भर दिया है। तो बहुत ही कमाल के लगे थे फ्रेंड्स, यकीन मानिए। और आप चाहे तो किसी को गिफ्ट भी कर सकते हैं। आपने देखा बिना झारे के भी हमने परफेक्ट Bundi ke laddu बना के तैयार कर लिए। तो आपको रेसिपी पसंद आई तो कमेंट कीजिएगा। आप भी घर पे ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। किसी फेस्टिवल पे बना सकते हैं, चाहे तो ऐसे भी बना सकते हैं। रेसिपी पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much friends.